हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का enormous learning पे। आज के वीडियो में रिवीजन टेस्ट आपका करते हैं कुछ जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस का, ठीक है। army अग्निवीर एग्जाम जो है वो आ रहा है अक्टूबर की 26 बताई जा रही है, अक्टूबर 26 को। सो उसी को ध्यान में रखते हुए क्लासेस जो है शुरू करते हैं। जीके जीएस रेगुलर मिलेगा, मैथ्स और रीजनिंग जो है वो भी आपको रेगुलर दिए जाएंगे क्लासेस सबसे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, who is the author of Panchatantra? Panchatantra के लेखक कौन है? पंचतंत्र के लेखक कौन है? ऑप्शन आपको दिए रहेंगे एज यूजुअल, जैसे पहले चलता था सब सेम ही रहेगा। क्वेश्चन जो है वो हिंदी में रहेंगे। अगर आपको कोई भी और टॉपिक्स, नए टॉपिक्स पे कुछ पढ़ना हो, कुछ भी सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। विष्णु शर्मा जो है बिल्कुल सही जवाब है, option number D. Vishnu Sharma जो है ये लेखक हैं पंचतंत्र के, author of Panchatantra is Vishnu Sharma. और ये इनका डोमिसाइल कहाँ का है, ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये हैं कश्मीर के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, टेहरी बांध जो है वो किस नदी पर स्थित है? जमुना, भागीरथी, सतलज और नर्मदा। टेहरी बांध किस नदी पर स्थित है? जमुना, भागीरथी, सतलज या फिर नर्मदा। भागीरथी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही। भागीरथी के ऊपर जो है टेहरी बांध जो है स्थित है, ठीक है। और ये कितना हाइट है? अप्रोक्सीमेटली 260 मीटर हाई है ये, ठीक है, 260 मीटर हाई है। और अगर पूछा जाए कि कौन सी जगह में है ये, ठीक है, कौन सी स्टेट में है या कौन से केंद्र शासित प्रदेश में है, यूनियन टेरिटरी में है, तो ये आता है यूनाइटेड किंगडम, सॉरी उत्तराखंड, ठीक है, यूके, इट्स उत्तराखंड में, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम निकल गया मुंह से यूके देके, हाँ इट ये आता है उत्तराखंड में, ठीक है, यूके में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर तीसरा है, कर्नल राज्यवर्धन सिंह का संबंध किससे है? कर्नल राज्यवर्धन सिंह जो है वो इनमें से कौन सी गेम खेलते थे? आर्चरी, रेसलिंग, रनिंग या फिर शूटिंग, इनमें से कौन सी गेम खेलते थे? और अगर आप में से किसी को नॉलेज है तो उनसे उनको किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था कर्नल राज्यवर्धन सिंह को? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है, शूटिंग, ठीक है, शूटिंग से संबंध संबंधित है और उनको पद्मश्री अवार्ड जो है, पद्मश्री अवार्ड दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, what is called the country of sunrise? सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है? क्वेश्चन 30 होंगे टोटल, 30 क्वेश्चन में से आपको लास्ट में बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन जो है सही किए हैं, आपकी रिवीजन जो है, तैयारी जो है वो किस बेस पे चल रही है। बिकॉज आपने जो पीछे का एग्जाम जो अभी कैंसिल हुआ उसके लिए भी बहुत तैयारी की होगी, तो मैं ये मान के चलता हूँ कि आपके ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो ठीक होने चाहिए, ठीक है। तो लास्ट में आप सभी बच्चों ने बताना है सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है, कंट्री ऑफ सनराइज। बिल्कुल सही, option number B Japan is the right answer, ठीक है, जापान को कहा जाता है कंट्री ऑफ सनराइज। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 है, हॉकी टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? हॉकी टीम में खिलाड़ियों की संख्या जो है वो कितनी होती है? 7 है, 11 है, 10 है या फिर 5? 7, 11, 10 और 5।
ओके, तो आपका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। टोटल जो प्लेयर है वो 11 होते हैं हॉकी टीम में, ठीक है। और अगर एक्स्ट्रा प्लेयर्स का पूछा जाए, एक्स्ट्रा या फिर एडिशनल प्लेयर जो कि इमरजेंसी के टाइम इन किए जाते हैं, एक्स्ट्रा प्लेयर होते हैं 5, ठीक है। 11 प्लेइंग में होते हैं और 5 जो है वो एक्स्ट्रा प्लेयर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है, प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना कब लागू हुई थी? ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है स्कीम्स के ऊपर, अटल पेंशन योजना के ऊपर, ठीक है। ये जो है ये कब लागू हुई थी, किस किस टाइम पीरियड में? मई नाइन ट्वेंटी टू फिफ्टीन या फिर अक्टूबर, अगस्त या जनवरी? क्वेश्चन नंबर 6, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। नाइन्थ ऑफ मई 2015 को ये जो है अटल पेंशन स्कीम जो है ये लागू हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। When was Bangladesh formed? Bangladesh का गठन कब हुआ? बांग्लादेश को सेपरेट कंट्री कब घोषित किया गया या कह लीजिए कब फॉर्म हुआ? ऑप्शंस आपके सामने है 1966, 1976, 1971, 1982। कौन सा ऑप्शन? बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर थर्ड, ओके। 1971 जो है बिल्कुल सही आंसर है। कोई बच्चा डेट और मंथ बता सकता है हमें से, अगर किसी को मालूम हो कि बांग्लादेश जो है वो किस डेट को या किस मंथ को हुआ था? बिल्कुल सही, कोई बता सकता है? चलिए मैं बताता हूँ, ट्वेंटी सिक्स मार्च, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स मार्च 1971 को बांग्लादेश जो है वो फॉर्म्ड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, व्हेन डिड दांडी यात्रा बिगन? दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है ये मॉडर्न हिस्ट्री में से। आप ऑलमोस्ट मैं कह रहा हूँ कि टेंथ बेसिस पे, ट्वेल्थ बेसिस पे कोई भी एग्जाम देंगे तो आपको ऐसे क्वेश्चन जो है दोस्तों देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री से स्पेशली क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। वेल डन। दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी, किस सन में शुरू हुई थी? बिल्कुल सही, और ये हुई थी 1930 में। ऑप्शन नंबर ए के साथ जो जो बच्चे गए हैं बिल्कुल सही। उम्मीद कर रहा हूँ सभी बच्चों को आ रहे हैं, ठीक है। ये आपकी रिवीजन चल रही है, इसके बाद और थोड़े लेवल अप किया जाएगा। अगर आप सभी बच्चे इसमें अच्छे रहें, अच्छे से आंसर देते रहें तो धीरे धीरे क्वेश्चंस का जो है लेवल अप करूंगा, ठीक है, आपकी परफॉर्मेंस के हिसाब से। 1930 में जो है दांडी मार्च यात्रा शुरू हुई थी, ठीक है। इसे साल्ट मार्च भी कह लीजिए आप। और ये हुई थी, डेट है इसकी twelfth of March, twelfth March 1930 is the right answer. अगले क्वेश्चन के साथ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, Nehru cup is related to which sports? Nehru cup जो है वो किससे संबंधित है? फुटबॉल से, बैडमिंटन से, हॉकी से या फिर क्रिकेट से? क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, नेहरू कप किससे संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, बिल्कुल सही, option number A, Nehru cup जो है दोस्तों वो फुटबॉल से संबंधित है। कोई बच्चा बता सकता है हमें से जिसको नॉलेज हो कि ये किस ईयर में लॉन्च हुआ था, किस ईयर से नेहरू कप जो है वो स्टार्ट किया गया था देना?
वेल डन, कोई बच्चा बता सकता है, किसी को मालूम हो? Question number ninth, 1982 is the right answer. 1982 में जो है नेहरू कप को स्टार्टिंग हुई थी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, what is the minimum age to become an MLA, member of legislative assembly? विधायक, विधायक बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? विधायक के ऊपर आप सभी ने बहुत से बातें सुनी होंगी, चचा हमारे विधायक हैं ऐसे करके। हाँ, विधायक बनने के लिए न्यूनतम एज क्या होनी चाहिए? मिनिमम, बहुत बढ़िया, मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए एमएलए बनने के लिए दोस्तों? और ये आती है 25 ईयर। 25 ईयर जो है मिनिमम एज चाहिए विधायक बनने के लिए। विधायक बोले तो एमएलए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the successor of Chandragupta? Chandragupta का उत्तराधिकारी कौन था? चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? बिंदुसारा, बिंबिसार, अशोका या फिर इनमें से कोई नहीं? क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए के साथ चल रहे सभी दोस्त, बिल्कुल सही आंसर। बिंदुसारा जो है ये सक्सेसर थे चंद्रगुप्ता के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, पोंगल किसका प्रसिद्ध त्योहार है? पोंगल जो है दोस्तों वो किस स्टेट का, किस राज्य का जो है प्रसिद्ध त्योहार है पोंगल मनाया जाता है? केरला में, राजस्थान में, तमिलनाडु या फिर पंजाब में? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, बिल्कुल सही, बिल्कुल आपका आंसर जाना चाहिए सभी बच्चों का तमिलनाडु के साथ, ठीक है। केरला में भी कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, बट केरला नहीं, तमिलनाडु आपका सही आंसर है, ठीक है। ये त्यौहार जो है इसको मनाने के इसके पीछे का मोटिव होता है, ये ट्रिब्यूट, श्रद्धांजलि देते हैं नेचर को और जानवरों को, ठीक है, उनकी पूजा में, यूँ कह लीजिए। और ये जो त्यौहार है पोंगल, ये श्रीलंका में भी एक मेजर त्यौहार है, श्रीलंका में भी इसको मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, when was the capital of India shifted from Kolkata to Delhi? Bharat की राजधानी है जो पहले कोलकाता हुआ करती थी, ठीक है, और कोलकाता से दिल्ली में कब हुई? अभी करंटली न्यू दिल्ली में कैपिटल है इंडिया की, इससे पहले कोलकाता में थी। तो आपको इसमें बताना है कि कोलकाता से दिल्ली कब शिफ्ट हुई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी 1911, ठीक है, 1911 में जो है ये शिफ्ट हुई थी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं, when is international yoga day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? योग दिवस अंतर्राष्ट्रीय, इंटरनेशनल, पूरे विश्व के दौरान जो है कौन सी डेट है जब योग दिवस जो है वो मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 14, बहुत बढ़िया, option number C is the right answer. Twenty first of June, 21 जून को जो है इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई? देखिए एक और क्वेश्चन आ गया है, ठीक है, पीएम की स्कीम्स के रिलेटेड ही, नीति आयोग, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी, कौन से वर्ष में हुई थी? Well done. Question number 15, इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ जैन, ठीक है, 1 जनवरी को, और ईयर कौन सा था? 2015, ठीक है। ऑप्शन ए आपका जो है बिल्कुल सही आंसर है, 2015 में हुई थी, ठीक है, 1 जनवरी को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, when did the first session of Congress take place? Congress का प्रथम अधि-, अधिवेशन कब हुआ? कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था, किस वर्ष में हुआ था? बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर 16, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब है, 1885 में हुआ था। और ये कहाँ पे हुआ था? बॉम्बे में हुआ था, ठीक है, बॉम्बे में। ऑप्शन नंबर सी जो आपका बिल्कुल सही जवाब है। आपसे एक जनरल क्वेश्चन पूछता हूं कि who is the founder of Congress? Congress जो है उसकी स्थापना किसने की थी? कांग्रेस एक जानी मानी पार्टी है, सबसे पुरानी पार्टी है, सबसे लंबे समय तक राज करने वाली पार्टी है, भारत देश को चलाने वाली। सो एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि कांग्रेस जो है उसकी स्थापना किसने की थी? इसका आपको आंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, MC Mary Kom is associated with which game? Mary Kom, Mary Kom का आप सभी ने नाम सुना होगा, वह किस खेल से संबंधित हैं? मैरी कॉम किस खेल से संबंधित हैं? क्वेश्चन नंबर 17, मैरी कॉम है दोस्तों बॉक्सिंग से संबंधित, ठीक है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, कोई बच्चा बता सकता है? बिल्कुल मणिपुर, ठीक है, मणिपुर के निवासी हैं मैरी कॉम। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 है, द फर्स्ट फीमेल गवर्नर इज, पहली महिला राज्यपाल कौन थी? First female governor Sarojini Naidu, Yashoda Devi, Pratibha Devi Singh Patil या फिर कमला बेनीवाल। क्वेश्चन नंबर 18, बिल्कुल सही, सरोजनी नायडू जो आपका बिल्कुल सही जवाब है। सरोजनी नायडू जो है ये पहली फीमेल गवर्नर थी, ठीक है, और इनका कार्यकाल स्टार्टिंग का था यूपी में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है, 1947 से लेके 49 तक। ओके, सो इसके बाद, इसके बाद जो सरोजिनी नायडू थी इनके बाद थी पद्माजा, ठीक है, वो इनकी डॉटर थी और उनका कार्यकाल रहा है 11 ईयर का, ठीक है, और ये थे वेस्ट बंगाल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, who is called the iron man of India? Bharat का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने भगत सिंह, सरदार पटेल, नेताजी या फिर जवाहरलाल नेहरू। वल्लभ भाई सरदार पटेल, ठीक है, सरदार पटेल ऑप्शन नंबर बी जो आपका बिल्कुल सही जवाब है। सरदार पटेल को कहा जाता है आयरन मैन ऑफ इंडिया। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, सती प्रथा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, most important from ancient history, ठीक है। सती प्रथा जो है वो किस ब्रिटिश गवर्नर के शासनकाल में बंद की गई थी, प्रलंबित की गई थी?
बिल्कुल सही, सती प्रथा जो एक प्रथा चलती थी कि अगर हस्बैंड जो है वो उसकी किसी वजह से डेथ हो जाती है, मर जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो उनकी जो बीवी होती थी उनको भी उसके साथ ही जलाया जाता था। ये एक प्रथा थी एंशिएंट टाइम की। इसको जो है वो किस ब्रिटिश गवर्नर के टाइम पीरियड में बंद किया गया था? ऑप्शन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बिल्कुल सही, answer number option number A, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक। और ये टाइम पीरियड था 1829 का, ठीक है, अठारह सौ उनतीस का टाइम पीरियड था। Option number A most important है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 है, who was the last ruler of Mughal empire? Mughal साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? मुगल एम्पायर बहुत समय तक रहा है भारत में, ठीक है, और मुगल एम्पायर का लास्ट शासक जो है वो कौन था? बिल्कुल सही, वो था बहादुर शाह जफर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, इसको बहादुर शाह जफर टू भी कहा जाता है, ठीक है, बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह जफर टू, ठीक है, ये जो है ये लास्ट शासक थे मुगल एम्पायर के, ठीक है, और इनकी डेथ कब हुई थी? अठारह सौ बासठ में, 1862 में। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 है। उम्मीद कर रहा हूँ सभी को क्वेश्चन सही लग रहे हों, उम्मीद कर रहा हूँ कि अच्छे क्वेश्चन हैं। अगर आपको कोई भी डाउट आता है किसी भी क्वेश्चन में, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सोशल हैंडल्स नीचे दिए हुए हैं, ठीक है, इंस्टा, टेलीग्राम, वहाँ पे अपना कोई भी क्वेश्चन हो वहाँ पे पूछ सकते हैं आप, ठीक है। और अगर आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक्स पे क्वेश्चन चाहिए हो, कुछ भी किसी भी रिलेटेड, army के रिलेटेड कुछ भी, तो आप बता सकते हैं, ठीक है, अपनी बात को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आते हैं, सरोजनी नायडू किस राज्य से संबंधित है? सरोजनी नायडू जो है वो किस राज्य से संबंधित है? संबंधित बोले तो उनका डोमिसाइल कह लीजिए, ठीक है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 22 आंसर जाएगा आपका, क्या बोलते हैं भैया, ऑप्शन नंबर ए, हैदराबादी, ठीक है, Hyderabad. Option number A is the right answer. Sarojini Naidu जो है वो किस राज्य से संबंधित है? वो है हैदराबाद से, option number A. Question number 23 की तरफ चलते हैं। G Milkha Singh is related to, खाली मिल्खा सिंह देख के बच्चों कंफ्यूज नहीं होना है, इनके आगे जीप भी लगा हुआ है, ठीक है, जी मिल्खा सिंह का संबंध किससे है, कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपने सही से पढ़ा होगा तो इसका आंसर सही दोगे, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो सकते हो। देखिए मैंने पहले ही हिंट भी दे दिया है। क्वेश्चन नंबर 23, इसका आंसर जाएगा गोल्फ के साथ, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब है। जो जो बच्चे ऑप्शन नंबर ए के साथ गए हैं वो गलत हैं, बिकॉज ये मिल्खा सिंह नहीं है, फ्लाइंग बीस फ्लाइंग सिख जिन्हें कहा जाता था वो नहीं है ये, ठीक है, ये जी मिल्खा सिंह हैं, ये गोल्फ से संबंधित है, ठीक है, गोल्फ इनका गेम था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? First governor general of independent India, first governor general of independent India. देखिए इस क्वेश्चन में बच्चे बहुत से कंफ्यूज होते हैं। कुछ बच्चे कैसे कंफ्यूज होते हैं कि फर्स्ट फर्स्ट जो इंडिया का गवर्नर था उसको लिखाते हैं, कुछ लिखते हैं इंडिपेंडेंस। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, यहाँ पे पूछा है कि स्वतंत्रता के बाद, आज़ादी के बाद कौन थे पहले गवर्नर जनरल, ठीक है, तो वो थे C Rajagopalachari. Option number C जो आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। और अगर ऐसे पूछा जाए कि फर्स्ट इंडिया के पहले गवर्नर कौन थे, ठीक है, तो वो आता है आपका विलियम बेंटिक के साथ।
ये ब्रिटिशर थे, ठीक है। चलिए ऑप्शन सी आपका सही जवाब है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, ऑटोमन साम्राज्य को उसके पतन के बाद क्या कहा जाता था? What is Ottoman empire is called after its fall? Ottoman साम्राज्य को उसके पतन के बाद क्या कहा जाता था, या यूँ कह लीजिए कि कौन सा देश जो है उसके ऊपर आ गया, या जिस देश को नाम मिल गया उसका, और वो है टर्की, ठीक है। Question number 25 option number B आपका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है 26, Badrinath is located on the bank of which river? Badrinath जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? Option number A, B, C और डी, गोदावरी, जमुना, कावेरी या फिर अलकनंदा। क्वेश्चन नंबर 27, बद्रीनाथ जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब है, अलकनंदा, ठीक है। अलकनंदा कहाँ पे है? कुमाऊं, कुमाऊं हिमालयज में, ठीक है। ये एक लोकेशन है, वहां पे अलकनंदा है, ठीक है, और बद्रीनाथ वहीं पे स्थित है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां है, किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? Which country is called the land of thousand lakes? हजार झीलों की भूमि किस देश को कहा जाता है? बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर आपका सही जाएगा सी के साथ, Finland is the right answer. देखो दोस्तों यहाँ पे वर्ल्ड में कहा गया है, ठीक है, कंट्री को कहा गया है। अगर अपने इंडिया में ही पूछा जाए तो आप श्री, सॉरी श्रीनगर के साथ जा सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29 की ओर चलते हैं। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? उत्तरी नॉर्थ हेमिस्फीयर, ठीक है, नॉर्थ हेमिस्फीयर में अलग होता है, साउथ हेमिस्फीयर में अलग होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया नॉर्थ हेमिस्फीयर का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? बिल्कुल सही, नॉर्थ हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन होता है twenty first June. Option number B आपका सही जवाब है। और ये आपका होमवर्क है कि आपको बताना है कि साउथ हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन जो है वो कौन सा होता है, ठीक है, साउथ हेमिस्फीयर। ये आपका होमवर्क है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके बाद देखते हैं थर्टी क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, अंबेडकर बाबा साहेब का एक प्रधानाचार्य थे, सॉरी उनके प्रिंसिपल क्या थे? प्रधानाचार्य यहाँ पे हिंदी में मिसप्लेस हो गया हुआ है, ठीक है, ये तो स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं उनको कहा जाता है, मतलब उनके प्रिंसिपल क्या थे, ठीक है। One principle of Ambedkar was absence of casteism. वो क्या चाहते थे कि कास्टिज्म नहीं होना चाहिए, जातिवाद नहीं होना चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट के ऊपर बात करते थे, या फिर स्लेव रूल के ऊपर बात करते थे, या फिर इनमें से किसी के ऊपर भी नहीं, ठीक है। सो आपका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, एब्सेंस ऑफ कास्टिज्म। बाबा साहेब अंबेडकर का हमेशा से यही कहना था कि जात पात जो है इसके भेद, इसके आधार पे भेदभाव जो है नहीं होना चाहिए, कास्टिज्म नहीं होना चाहिए, ठीक है, सभी को एक समान नज़रिए से देखा जाना चाहिए। ये रूल प्रिंसिपल था बाबा साहेब अंबेडकर का। ऑप्शन नंबर ए जो आपका बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। सो आज के वीडियो में दोस्तों इतने ही क्वेश्चंस हैं। अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक या किसी भी वीडियो पे क्वेश्चंस चाहिए होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नीचे सोशल हैंडल हैं, उनका लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन में, आप
वहाँ बता सकते हैं आपकी, ठीक है, आपको किस टॉपिक पे क्वेश्चंस वगैरह जो हैं वो चाहिए, ठीक है, मैथ्स वगैरह रेगुलर मिलेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।